Pi listing on top five exchanges. हाँ दोस्तों, आप सबने सही सुना, पाई लिस्टेड होने जा रहा है टॉप फाइव एक्सचेंजेस के अंदर और उसके साथ पाई पायलट के सर्विसेज को लेकर अपडेट आ चुका है कि कौन सी डेट को ये प्रॉपर सर्विसेज स्टार्ट होगी और उसके साथ एक प्रॉपर न्यूज़ आ चुकी है pi network के ओपन मैनेट लॉन्चिंग को लेके कि कब ये रिलीज होने वाला है। हाँ, ये आपने सही सुना, बहुत लोगों की कंफ्यूजन है और पूरे सोशल मीडिया पे, पूरे ट्विटर पे ये न्यूज़ फैल चुकी है और आज मैं इसको कवर करने वाला हूँ जो कि pi network के फोरम साइट मतलब pi network ऑफिशियल से आ चुका है। तो वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है क्योंकि आपको समझना पड़ेगा कब कब क्या चीज़ें होने वाली है। तो वीडियो को स्किप मत करना, शुरू से लेके एंड तक देखना। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। एंड गाइस अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ जो कि पायलट को लेके आ चुका है और यहाँ पे डेट्स वगैरह भी कंफर्म की गई है और ये पाई की ऑफिशियल वेबसाइट पे एज अ पब्लिक किया गया है। आप इस पे एप्लीकेशन पे जाकर भी देख सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखा है Pi newest app and web three social platform Fireside forum is available now. तो बेसिकली ये अवेलेबल करा दिया गया है। The developer ambassador program is truly accessible in that it does not require anyone to know how to code और बिल्ड सॉफ्टवेयर। सो बेसिकली जो लोग नए हैं उनको कोई टेंशन नहीं होने वाली, आप इजीली इस चीज़ को रन कर सकते हो, आपको कोई भी टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं है। It is here for everyone in our community to proactive and identifying, engaging, convincing and enabling. तो हर टाइप का आपको देखने को मिलेगा। आप पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों यहाँ से चीज़ें कर सकते हो। जैसे कि एप्लीकेशंस की हम बात करें, जो एप्लीकेशंस अभी हैं और भी एप्लीकेशंस यहाँ पे आप सभी को देखने को मिलने वाली है। और जैसे ही ओपन एज अ मैनेट आएगा तो उसके बाद और भी चीज़ें लिस्टेड होंगी इनके इकोसिस्टम के अंदर और पाई ब्राउजर के अंदर। ठीक है, अब हम बात करते हैं डेट्स के बारे में कि कब तक इस चीज़ को डेवलपर्स एज अ इन्वाइट कर सकते हैं। Specially in this pilot program starting June 28। जो पायलट प्रोग्राम था, जो एरोप्लेन सर्विसेज वाला था, तो 28 को ये स्टार्ट हो चुका है। जैसा मैंने आपको पहले ही बताया था कि 28 को बहुत सारी चीज़ें स्टार्ट होंगी, तो उनमें से एक चीज़ ये है, developers ambassador have until September 30, मतलब कि ये 30 सितंबर तक मतलब ये चलने वाला है। इसमें इनवाइट कर सकते हैं डेवलपर्स को और ये क्रिएट कर सकते हैं लिस्ट अनवेरीफाइड मैनेट, जो भी इकोसिस्टम की यूआई चीज़ें होती हैं, एप्लीकेशंस होती हैं, उन सभी चीज़ों की यहाँ पे बात की जा रही है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ जो कि फायर साइड फोरम की तरफ से आ चुका है। जो सभी लोगों को कंफ्यूजन थी कि pi network का ओपन मैनेट रिलीज कब होगा, उस चीज़ को लेके यहाँ पे बताया जा रहा है। और ये कुछ घंटे पहले है और ये पूरे ट्विटर पे फैल चुका है। इसकी क्या रियलिटी है मैं आप सभी को बताता हूँ।
We understand that the exchange feature has been a highly requested additional for Pi community. Pi network के अंदर जो एक्सचेंज फीचर है, जो बार्टर सिस्टम है या जो pi को हम फिएट करेंसी में चेंज कर सकते हैं या किसी भी क्रिप्टो करेंसी में चेंज कर सकते हैं, इसीलिए pi network बेसिकली बहुत पॉपुलर है, जिसे हम पीयर टू पीयर चीज़ें कहते हैं, transaction P to P transactions होती हैं, जिसके अंदर कोई भी हमें थर्ड पार्टी को कोई भी चार्जेस देने नहीं पड़ते, हम डायरेक्ट अपनी कम्युनिकेशन करते हैं जो एज अ सेलर है, जो एज अ बायर है, ठीक है। और उसके साथ ये सारी चीज़ें सिक्योर होती है और प्रॉपरली आप सभी के रिकॉर्ड के बिहाफ पे होती है, मतलब सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट भी होती है। With the exchange feature, all Pi users will have the opportunity to diversify their digital assets portfolio, increase the utility of Pi as we enter the era of open mainnet. जैसे ही pi network का open mainnet आएगा, उसके बाद जो भी asset portfolio है उस चीज़ को आप इंक्रीज कर पाओगे, मतलब जो एप्लीकेशंस हैं वो आएंगी, उसके थ्रू जो NFT है या जो भी अदर टेक्नोलॉजी में pi network काम करता है, धीरे-धीरे करके उसमें और बढ़ोतरी आएगी, उसमें नई-नई चीज़ें और एड ऑन होती जाएंगी, ठीक है। अब बताया जा रहा है कि ये कब एज अ लॉन्च हो सकता है। In the coming week, we will announce an official update providing more information about the open mainnet launch date and details about upcoming features. यहाँ पे बोल रहे हैं आने वाले कुछ ही हफ्तों के अंदर आप सभी को एक ऑफिशियल अपडेट मिल जाएगा, वो सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि ओपन मेननेट कौन सी डेट को और सारी डिटेल्स में मिलेगा कि कौन-कौन से डेट के साथ फीचर्स क्या-क्या अनेबल आप सभी को देखने को मिलेंगे, कहाँ पे लिस्टिंग होगी, कहाँ पे ट्रेडिंग होगी, कहाँ पे जाके चीज़ों को आप बाय कर सकते हो, कौन सी नई शॉप्स खुलने वाली, सारा कुछ यहाँ पे बता दिया जाएगा। We encourage you to stay tune our official media channels and participate in our community channels to stay informed and engage with passionate community members. तो यहाँ पे वही बता रहे हैं कि आप जुड़े रहो, आपको बहुत सारी चीज़ें और मिलने वाली है। और उसके साथ इस चीज़ को लेके ये अप्रिशिएट वगैरह करते हैं और सपोर्ट टीम को बहुत मतलब अच्छी एक गुड विशेज़ वाली बात करते हैं। अब आते हैं रियलिटी पे। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं, जो ये इन्फॉर्मेशन पूरे सोशल मीडिया पे फैल रही है ये बिल्कुल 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 फेक है। हाँ दोस्तों, आप सबने सही सुना, ये बिल्कुल फेक है। बट मैंने एकदम से क्यों नहीं बताया, उससे पहले रीज़न ये है कि आपको पहले एक्सप्लेन करना था कि क्या चीज़ पूरे सोशल मीडिया पे फैल रही है। तो यहाँ पे ये चीज़ें फैल रही हैं, ये बिल्कुल फेक है और इस चीज़ को लेके मैंने आपको क्लियर कर दिया है। बट आपको इस चीज़ की टेंशन नहीं लेनी कि यार मतलब ओपन मेननेट आएगा ही नहीं क्या, कितना टाइम लगेगा फिर, ऐसा कुछ नहीं है। ओपन मेननेट आपको जल्द ही देखने को मिलेगा। बट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है pi network की केवाईसी और यूटिलिटी, तो केवाईसी जब तक कंप्लीट नहीं होगी ओपन मेननेट आना पॉसिबल नहीं है। आप 100% लेके चलो, इसी चीज़ को समझ लो, क्योंकि जो लोग ओपन मेननेट के साथ जुड़े रहेंगे उनकी केवाईसी होगी तभी वो जुड़े होंगे, ठीक है। अगर आपकी केवाईसी कंप्लीट नहीं है तो आप ओपन मेननेट का पार्ट नहीं बनोगे और आपके जितने भी कॉइन्स होंगे बिल्कुल वेस्ट जाएंगे। और pi network as a open mainnet launch भी करेगा तो 5 मिलियन लोगों के बेस पे ओपन मेननेट लॉन्च करके pi network को बहुत बड़ा लॉस होने वाला है, क्योंकि 5 करोड़ तो उसके एक्टिव यूजर्स हैं। तो कहीं ना कहीं 45 मिलियन लोग कुछ नहीं करेंगे क्या, वो तो कहीं ना कहीं प्रॉपर डाउनफॉल में चले जाएगा। तो इसीलिए आपको टेंशन नहीं लेनी, होने वाला है बट कुछ बहुत एक्साइटेड होने वाला है, क्योंकि pi network अभी अपने आप को बिल्ड कर रहा है, एक बहुत मास ऑडियंस और बहुत बड़ा एक बिल्डिंग क्रिएट कर रहा है जहां पे बहुत सारे लोग हैं और बहुत बड़े लेवल पे इस चीज़ को लॉन्च करेगा, जिस तरीके से ये हमें वेट करवा रहा है। दोस्तों बात करते हैं जो मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में बोला था pi network की लिस्टिंग, वो भी टॉप फाइव एक्सचेंजेस के ऊपर। तो यहाँ पे मैं उस चीज़ को लेके अपडेट आ चुका है। सबसे पहले मैं आप सभी को बताऊंगा जब pi network की ऑफिशियल लिस्टिंग होगी तो आप सभी को टॉप के जितने भी एक्सचेंजेस हैं, यूबिक ग्लोबल हो गया, बाइनेंस हो गया, या और भी जो हो गया गेटायो हो गया, एथलेटिक एक्सचेंज, और भी बहुत सारे हैं, इन सभी पे, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पे हो या नेशनल लेवल पे हो, हर जगह पे आपको उसकी लिस्टिंग देखने को मिलने वाली है। क्योंकि अभी वो जब फेक तरीके से लिस्टिंग हो सकती है, ट्रेडिंग स्टार्ट हो सकती है, तो रियल तरीके से ये हंड्रेड परसेंट होने वाली है। और किसी भी क्रिप्टो एक्सचेंजेस को एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट होती है, यूज़र बेस। कोई भी चीज़ तभी चलती है जब उसके पास होते हैं यूज़र्स, और pi network के पास पाँच करोड़ अभी हाल फिलहाल में एक्टिव यूज़र्स हैं, जबकि इसका ओपन मेनेंट नहीं आया। जैसे ही इसका ओपन मेनेंट आएगा उसके बाद और तेज़ी से इसके यूज़र्स बढ़ेंगे और और ज़्यादा इसमें एंगेजमेंट बढ़ेगी। और आप सभी को पता होगा, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि इस महीने की स्टार्टिंग में जो माइनिंग रेट है वो डाउनफॉल में कर दिया गया है, मतलब कि धीरे-धीरे करके आप हर महीने कम से कम pi के कॉइन्स को माइन करोगे। मतलब कि एक महीने आप दस pi के कॉइन्स को माइन कर रहे थे, उसके नेक्स्ट महीने आप नौ कर रहे हो, उसके नेक्स्ट महीने आप सात आठ कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं ये डिक्रीज होता जा रहा है। इसका मतलब सिंपल यही है, जो पुराने पाइनियर्स हैं जिन्होंने पहले से माइनिंग की है, जिसके पास ज़्यादा pi के कॉइन्स हैं, उन सभी को ज़्यादा वैल्यूज़ मिलने वाली है। क्योंकि अभी क्या है, कोई भी चीज़ की वैल्यू तभी बढ़ती है जब वो चीज़ स्कैरसिटी होती है, जब वो चीज़ लिमिटेड होती है। अभी हम बिटकॉइन की बात करें तो बिटकॉइन चौबीस पच्चीस लाख है टोटल, ठीक है, बिटकॉइन टोटल चौबीस पच्चीस लाख है। बट जब ये स्टार्टिंग हुई थी तो उस टाइम पे इसकी कोई भी वैल्यू नहीं समझता था। जिस तरीके से इसके यूज़ बढ़ने शुरू हो गए, लोगों को बेनिफिट मिलना शुरू हो गया, मतलब लंबी लंबी ट्रांजैक्शन हो गई, करोड़ों की ट्रांजैक्शन हो गई, चुटकियों में हो रही है और गवर्नमेंट को भी पता नहीं चल रहा। और ये बहुत ही अलग लेवल पे डार्क वेब जो इलीगल वर्क है वो सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं उसकी डिमांड ऑब्वियसली सी बातें बढ़ेगी, क्योंकि किसी भी कंट्री को पता नहीं चल रहा कि किसी कंट्री को ये नहीं पता लग रहा कि हमारे बैंक में पैसा आ कहाँ से रहा है या आ रहा है कि नहीं आ रहा, कोई भी रिकॉर्ड नहीं होता। इसीलिए आने वाले टाइम के अंदर जो pi network है ये हर एक टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है। एआई की बात करें, मेटावर्स की बात करें, चैट जीपीटी की बात करें, वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो की बात करें, जो एप्लीकेशंस हम यूज़ करते हैं इससे अपग्रेड वर्जन आने वाला है जो 2025-26 के अंदर एक बहुत बड़ा बूम करने वाली है। अभी आप खुद देखो, चैट जीपीटी आए हुए अभी एक साल भी नहीं हुआ और कितना ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है। उसके साथ यहाँ पे एआई जो रोबोट्स होते हैं, एआई टेक्नोलॉजी होती है वो 2023 के अंदर लोग स्टार्ट कर चुके हैं और वो अच्छे से काम कर रहा है। लोग बता नहीं पा रहे कि ये एआई है कि रियल ह्यूमन बीइंग है, ठीक है। संदीप माहेश्वरी सर की आपने वीडियोस में भी देखा होगा, न्यूज़ चैनल्स में भी देखा होगा, और बहुत सारे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स की बात करें या जो न्यूज़ रिपोर्ट्स की बात करें, हर जगह पे आप ये सारी चीज़ें देखते हो। जबकि 2023 तो अभी शुरुआत है और इतना परफेक्ट कैसे क्रिएट हो सकता है, और आने वाले 4 साल बाद या 3 साल बाद आप खुद सोचो कितने हाई लेवल पे सारी चीज़ें होने वाली हैं। तो आने वाला टाइम बहुत एडवांस होने वाला है। उस एडवांस टाइम के साथ चलने के लिए, पैसा कमाने के लिए आपको भी एडवांस होना पड़ेगा, आपको भी बहुत सारी नॉलेज ग्रैब करनी पड़ेगी। सो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर यही था। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।